हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Kishore Kumar yadav goatfarm 2.0 में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। अब दोस्तों की जानकारी के लिए बता दें कि ठंड का मौसम आ Chuka है और ठंड के मौसम में ठंड से बकरियों को किस प्रकार से बचाया जाए इसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। और साथ ही ये भी जानने वाले हैं कि बकरियों को ठंड लगता है तो उससे बकरियों को क्या-क्या परेशानियां होती है और उसके साथ किसान भाइयों को जो बकरी पालक हैं उनको क्या-क्या परेशानियां झेलनी पड़ती है, हम इस विषय पे पूरी बात करने वाले हैं। और साथ ये भी बताने वाले हैं कि अगर बकरियों को ठंड में वाली परेशानी से कैसे बचाया जाए, अगर बकरियों को ठंड लग ही जाता है तो उसका उपचार, उसका इलाज कैसे कर पाएंगे। मैं किसान भाइयों से ये अनुरोध करता हूं कि अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो पूरा देखें, तभी जाके आप दोस्तों को पूरी जानकारी मिल पाएगी, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान हमेशा नुकसानदायक होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ठंड के दिनों में सबसे अधिक परेशानी आती है वो सर्दियों का आता है, क्योंकि थोड़ा बहुत ही बकरियों को ठंड लगता है तो इनको सर्दी जुकाम पकड़ लेता है और ये समस्या बार-बार आता है और इस समस्या से किसान भाई बहुत परेशान रहते हैं और बकरियां भी बहुत परेशान रहती हैं। पर जो बकरी पालक किसान भाई हैं वो गलती करते हैं, बकरियों को सर्दी जुकाम हो जाता है और इस भरोसे में रहते हैं कि बकरी का जो सर्दी जुकाम हुआ है ये दो या चार दिन में अपने आप ठीक हो जाएगा। कुछ बकरियों का जो सर्दी जुकाम है दो या चार दिन में अपने आप ठीक भी हो जाता है, लेकिन कुछ ऐसा भी केस आता है जिसमें बकरियों को सर्दी जुकाम होता है और वो ठीक नहीं होता है और उनके नाक से पानी बराबर गिरते रहता है। उसका कारण होता है कि बकरियों के नाक में घाव हो जाता है और बकरियों को अधिक परेशानी होने लगती है। जब बकरियों के नाक में घाव हो जाता है तो ये किसान भाई देखते हैं कि बकरी के नाक में घाव हो Chuka है तो वो परेशान होने लगते हैं और ये सोचने लगते हैं कि कहीं बकरी को पीपीआर तो नहीं हो गया है, क्योंकि पीपीआर का जो बीमारी होता है उसमें भी बकरी के नाक में घाव हो जाता है। और वो घाव कुछ इस प्रकार से होता है कि जैसे हम लोग धान का रोपनी करते हैं और धान के रोपनी करते समय हम लोगों का पैर सड़ जाता है, सफ़ेद सफ़ेद हो जाता है, सर के उसी टाइप का हो जाता है और बिल्कुल लगता है कि बकरी का नाक पक Chuka है, उसमें घाव हो जाता है और पूरा लाल लाल दिखता है और कहीं कहीं सफ़ेद सफ़ेद भी दिखता है और देखने में बहुत बुरा लगता है, क्योंकि लगातार जब उन बकरियों के नाक से पानी गिरते रहता है वो पानी गिरने की वजह से बकरियों का नाक सड़ता है। तो हमें चाहिए कि अगर बकरी का दो या तीन दिन सर्दी हो गया, ठीक नहीं हो रहा है, तो उसका उपचार करना चाहिए। वो देसी उपचार मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो में बना रहे, वीडियो को स्किप नहीं करें, वीडियो को पूरा देखें, तभी जाके पूरी जानकारी आपको मिल पाएगी। अगर बकरी के नाक में घाव हो ही गया है और सर्दी भी हो गया है तो किसान भाइयों को इससे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। सुबह शाम तीन तीन एम एल सरसों का तेल बकरियों को पिलाएं और सरसों के तेल में थोड़ा सा हल्दी मिलाकर बकरी के नाक पर जहां घाव हुआ है वहां लेप लगाएं। अगर छः सात दिन तक आप ऐसा करते हैं तो जो आपकी बकरी का नाक का घाव है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा और बकरी का सर्दी भी आराम हो जाएगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि ठंड के दिनों में ठंड लगने से बकरियों को और क्या-क्या परेशानियां आती है और उसका उपचार हम कैसे कर पाएंगे। अगर आपकी बकरी को सर्दी जुकाम हुआ है और बकरी जुगाली कर रही है, खाना पीना कर रही है, चराई चर रही है, तब तो कोई समस्या नहीं है। जो मैं पीछे उपचार बताया हूँ वैसा अगर आप करते हैं तो आपकी बकरी हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी बकरी जुगाली नहीं कर रही है, खाना पीना नहीं कर रही है, चराई नहीं चर रही है, तो उसका उपचार का तरीका कुछ अलग है जो मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आपके बकरी को सर्दी जुकाम हुआ है और जुगाली नहीं कर रही है, चराई नहीं चर रही है, तो सबसे पहले आपको एक काम करना है, थर्मामीटर लेना है और बकरी का टेम्परेचर नापना है। अब दोस्तों की जानकारी के लिए मैं बता दूं कि बकरी का जो टेम्परेचर है अगर एक सौ ढाई या एक सौ तीन के आसपास या एक सौ दो है तो समझ जाइए कि वो नॉर्मल है, ठीक है। अगर वही एक सौ तीन से ज़्यादा एक सौ चार, एक सौ पाँच तक हो जाता है तो समझ जाइए कि बकरी को फीवर हो गया है, नमूनिया का अंश आ चुका है। कि साफ शब्दों में कहा जाए तो बकरी को बुखार हो चुका है। वही टेम्परेचर अगर सौ से नीचे दिखाता है, सौ या निन्यानवे या अंठानवे या संतानवे रहता है, तो समझ जाइए कि बकरी का टेम्परेचर लो हो चुका है। उस स्थिति में जब बकरी पहुंच जाती है तो बहुत से किसान भाई हैं जिनको ये समझ में नहीं आता है कि आखिर बकरी को हुआ है तो क्या हुआ है, क्योंकि ज़्यादातर गांव में यही देखा गया है कि बकरियों को पेट में गैस हो जाता है, पेट फूल जाता है, तो उसका उपचार वो जानते हैं, घरेलू उपचार करते हैं, थोड़ा बहुत जवाइन देंगे, हींग देंगे, बकरियां ठीक हो जाती है। पेट में गैस भी नहीं है तब किसान भाई ये बात बिल्कुल भी नहीं समझ पाते हैं कि आखिर बकरी को हुआ है तो क्या हुआ है। बकरी को फीवर हुआ है और बकरी जुगाली नहीं कर रही है तो इस बात का पता किसान भाई थोड़ा बहुत लगा लेते हैं। बकरी का कान पकड़ के टोते हैं कि उसका कान गर्म है या ठंडा है, उससे थोड़ा बहुत पता चल जाता है। लेकिन वो जमाना गया, उस तरीके से अगर आप bakripalan करते हैं तो आप bakripalan में फेल हो सकते हैं। आज का समय है कि आप अगर दो या चार या दस या पचास जितना भी बकरी रखते हैं, थर्मामीटर रखना अनिवार्य है। मैं यही राय दूंगा कि थर्मामीटर ज़रूर रखें ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। लेते हैं कि अगर बकरी को फीवर है, बकरी को एक सौ तीन से ज़्यादा टेम्परेचर है और बकरी को बुखार है, बकरी गहरा डिस्चार्ज कर रही है, उस समय हम कौन सा दवा यूज कर सकते हैं, उस दवा का नाम कुछ इस प्रकार से है, मैनोलेक्स प्लस और सिप्रोबिट पाँच सौ एम जी। मैं इन दोनों दवा का अपनी बकरियों पे यूज करता हूं और इससे हमारी बकरियां ठीक हो जाती है। दवा खिलाने का डोज कुछ इस प्रकार से है, जो दस किलो बॉडी वेट से ज़्यादा बकरियां हैं, जो बड़ी बकरियां हैं, उनको आप पूरा साबुत टैबलेट खिला सकते हैं और जो बच्चे हैं पाँच या छः के जी के हैं उन्हें आधा टैबलेट खिला सकते हैं आप। इस दवा का यूज अगर बकरियों पे पाँच या छः दिन तक लगातार सुबह शाम किया जाए तो जाहिर सी बात है कि बकरियां ठीक हो जाएंगी। अब बात कर लेते हैं कि अगर बकरी का टेम्परेचर लो है ये पता नहीं चल पा रहा है किसान भाइयों को, उस स्थिति में किसान भाई क्या करेंगे। मान लेते हैं हमारे पास थर्मामीटर भी नहीं है और ये भी पता नहीं चल पा रहा है कि बकरी का जो टेम्परेचर है लो है या उसको बुखार है, हाई है, तो उस समय उस स्थिति में हम क्या कर पाएंगे। तो उस स्थिति में एक दवा मैं जो यूज करता हूँ, जो मैं आप दोस्तों को बताने वाला हूँ, उस दवा का नाम कुछ इस प्रकार से है। उस टैबलेट का नाम है डेक्सोना, जिसका इंजेक्शन भी आता है और टैबलेट भी आता है। तो मैं उसका टैबलेट यूज करता हूँ, आप भी टैबलेट का यूज कर सकते हैं, क्योंकि इंजेक्शन लगाना हर किसी की बस की बात नहीं है। ये किसान भाइयों को पता ही होगा कि इंजेक्शन जब लगाते हैं तो डॉक्टर ही लगाते हैं। अगर इतना सब कुछ करने के बाद अगर आपकी बकरी ठीक नहीं होती है तो अपने नज़दीकी पशु चिकित्सक से मिलकर अपनी बकरी का इलाज कराएं। इस बात का भी किसान भाइयों को ध्यान देना होगा कि जो बकरी इस बीमारी से ग्रसित है उस बकरी को अपनी सभी बकरियों से अलग रखें। रात में भी रखें तो उसे अलग बांधें, अन्यथा हो सकता है जो बीमारी उस बकरी को है वो बीमारी दूसरे बकरी में भी जा सकती है। बात करते हैं कि ठंड के दिनों में और क्या-क्या समस्या जो है वो सबसे अधिक आती है। एक और समस्या है बकरी के पेट का खराब होना, बकरी का पतला पैखाना होना। ये भी समस्या बहुत सताता है किसान भाइयों को और बकरियों को। इसका हम इलाज या उपचार कैसे करेंगे, अब इस विषय पे बात कर लेते हैं। अगर आपके भेड़ या बकरी में ये समस्या आता है, बकरी पतला पैखाना करती है और उसको ये परेशानी आती है, तो किसान भाइयों से मैं ये अनुरोध करूंगा कि अगर bakripalan आप करते हैं तो जो मैं तीन दवा का नाम बताने जा रहा हूं, इसको हमेशा एनी टाइम अपने घर में रखें, ताकि जब बकरी का रात में भी पेट खराब हो उस समय आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकें और बकरी को आपको ज़्यादा परेशानी नहीं हो।
इस
दवा का नाम कुछ इस प्रकार से है, नॉरफ्लेक्स चार सौ एम जी, इंट्रोक्यूनल और फ्लाजिल चार सौ एम जी।
दवा खिलाने का डोज कुछ इस प्रकार से है। अगर बड़े बकरी में ये समस्या आती है पतला पैखाना का, तो आप उसे साबुत टैबलेट खिला सकते हैं जो 10 किलो बॉडी वेट से ज़्यादा हो। अगर वही जो 5 केजी या 6 केजी या 4 केजी का जो बच्चा है, आप उसे आधा टुकड़ा टैबलेट ही खिलाएं। दो या तीन टाइम सुबह शाम बकरी को ये दवा खिलाते हैं तो आपकी बकरी बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगी।
अब जो मैं आप दोस्तों को इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो इतनी सारी समस्याएं आई हैं वो ठंड के वजह से हैं। सारी समस्याओं का जड़ ठंड है। अगर बकरियों को हम ठंड से ही बचा लेते हैं तो ये समस्या ही नहीं आए। तो अब उस विषय पे बात करते हैं कि बकरियों को ठंड लगने से कैसे बचाया जाए। ठंड का मौसम शुरू हो जाता है तो हम अपने लिए रजाई, गद्दा, तोशक का इस्तेमाल करते हैं, उसका यूज करते हैं। उसी प्रकार कुछ हमें बकरियों के लिए भी करना होगा ताकि बकरियां हमारी जो है ठंड से बची रहें और उनको ठंड नहीं लगे। आप लोग लाइव देख सकते हैं जो हमारी बकरियां हैं
धान के पुआल में कितनी मज़े से बैठी हुई हैं। अगर बकरियों को ठंड से बचाना है तो जो धान का पुआल है, जिसे हम बिहार में, मैं छपरा ज़िला से हूँ और इसे हम लोग पुअरा बोलते हैं, अगर इसका इस्तेमाल किया जाए और रात में बकरियाँ जहाँ बंधाती हैं, रहती हैं, वहाँ इसका इस्तेमाल किया जाए, इसको बिछाया जाए तो रजाई गद्दा जो तोशक होता है उससे भी बेस्ट है, उससे भी ज़्यादा गर्म है। क्योंकि जब मौसम ठंडा होता है उस समय इसका इस्तेमाल इंसान भी करते हैं। अभी तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन आज से पंद्रह या बीस साल पहले इसका इस्तेमाल होता था। इस पे मैं भी सोया हूँ और इस पे सोने में बहुत आनंद आता है और ये बहुत गर्म है। इसीलिए अगर बकरियों को आप ठंड से बचाना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल करें, पुआल का इस्तेमाल करें और जहां आप रात में बकरियों को बांधते हैं वहां इसको नीचे बिछाएं ताकि इस पर जो आपकी बकरियां हैं बहुत मज़े से बैठे और आराम से बैठे और उनको ठंड भी नहीं लगे।
जाहिर सी बात है, जब बकरियां उस पर बैठेगी तो मैगनी भी करेंगी और पेशाब भी करेंगी, तो उसको सुखाने का मात्र एक ही तरीका है, उसे सुबह छः बजे निकाल कर बाहर धूप में सुखा दीजिए और शाम जब होता है तो चार बजे के करीब फिर उसको उनके कमरे में बिछा दीजिए।
अगर इस प्रकार से अपने बकरियों के लिए आप व्यवस्था करते हैं तो आप अपनी बकरियों को ठंड से बचा सकते हैं।
मान लेते हैं कि अगर किसी भी बकरे या बकरी का तबीयत खराब हो और उसे स्पेशल ठंड से बचाना हो तो उसका तरीका एक और भी है।
एक चट्टी का बोरा लेना है। चट्टी का बोरा बहुत गर्म होता है। अगर आप चाहें तो बकरे बकरी को ओढ़ा सकते हैं, इससे ठंड से बचाया जा सकता है बकरे बकरी को। जैसा कि आप लाइव देख सकते हैं, मैं अपने बकरे को ओढ़ाया हूँ। उस चट्टी के बोरे को दो टुकड़ा करना है और दो टुकड़ा करने के बाद आपको उसे ओढ़ाना है। ओढ़ाने का तरीका कुछ इस प्रकार से है। उसके गर्दन में एक जगह बांधिए, उसके पेट में नीचे बांधिए और उसके पूंछ के पास बांधिए, ताकि जो इधर उधर करे, उछल कूद करे तो भी उसके शरीर से वो चट्टी नीचे नहीं गिरे।
अगर आप चाहें तो जो बकरे बकरी आपके स्वस्थ हैं उनको भी इस तरीके से ठंड से बचाने के लिए आप व्यवस्था कर सकते हैं और उन्हें चट्टी का बोरा ओढ़ा सकते हैं और इस तरीके से उनको ठंड से बचाया जा सकता है।
मैं अपने वीडियो में ऐसा तरीका बताता हूं जो हर जगह पे उपलब्ध हो और हर जगह पर मिल जाए। बहुत से यूट्यूबर का मैं वीडियो देखता हूं तो ऐसा तरीका बताते हैं कि ना नौ मन तेल होगा और ना ही राधा नाचेगी, लेकिन मैं अपने वीडियो में ऐसा तरीका बताता हूं कि तेल भी थोड़ा हो और राधा भी नाचे। ये जानकारी आप दोस्तों को कैसी लगी? जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और वीडियो पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसा ही यूजफुल इंटरेस्टिंग वीडियो हमेशा हम आप दोस्तों के लिए लाते रहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद मित्रों।